हरियाणा की टीम ने भुवनेश्वर में आयोजित वॉलीबॉल प्रतियोगिता में नाम चमकाया है। आपको बता दें कि राष्ट्रीय वॉलीबॉल प्रतियोगिता में गोल्ड मेडल जीता है। हरियाणा ने चौदह साल बाद गोल्ड मेडल पर अपना कब्जा जमाया है। हरियाणा की टीम में करनाल के अलग अलग गांव से चार खिलाड़ी थे। ये वो खिलाड़ी और कोच है जिन्होंने हरियाणा का मान बढ़ाया है। चौदह साल से सब सूना सूना था, जिसे इन खिलाड़ियों ने अपनी टीम के साथ मिलकर एक नया मुकाम हासिल किया है। भुवनेश्वर में उनहत्तरवीं सीनियर नेशनल वॉलीबॉल चैंपियनशिप चल रही थी, जिसमें हरियाणा की पुरुष टीम ने अपना दबदबा बना लिया। फाइनल में जीत हासिल करके इस खिताब को अपने नाम किया। हरियाणा ने असम को सीधे पच्चीस तेईस, पच्चीस अठारह व पच्चीस उन्नीस से हराया। हरियाणा की इस टीम ने चार खिलाड़ी और कोच करनाल से ही हैं, जिनका करनाल पहुंचने पर स्वागत किया गया।
नरेश कुमार, देखिए इतनी बड़ी उपलब्धि मैं भी मानता हूं कि ये इंडिया के अंदर सबसे बड़ा टूर्नामेंट सीनियर नेशनल चैंपियनशिप होता है और उसमें जीत जीतने के बाद जो खुशी मिलती है वो सबको पता है।
साइलेंट कर लो फोन। जी।
तो आज हमें भी उतनी खुशी है और इसमें बहुत सारे खिलाड़ियों का भविष्य भी इसमें टिका हुआ था और हमने अठारह सेशन लगा के बारह दिन जो मेहनत की है आज उसका रिजल्ट है। और जितने भी हमें आज इतना आदर सम्मान दे रहे हैं मैं उनका बहुत तहे दिल से धन्यवाद करता हूँ। उनकी वजह से हमने बहुत मेहनत की थी और आज ये रिजल्ट भी उनकी उनका साथ है हमारे साथ, इसलिए मेहनत के साथ साथ ये रिजल्ट हमने लिया है।
तो सर करनाल के कहाँ कहाँ से बच्चे हैं स्टूडेंट हैं?
करनाल से गांव सुल्तानपुर से रमन कुमार है एज ए रिसीवर, यूनिवर्सल बहुत बढ़िया रिसीवर है। मिस्टर शुभम चौधरी स्टोंडी गांव से, कप्तान अमन कुमार गांव गुनियाना से और पार्स रुलियान गांव सुबरी से।
अच्छा फील हो रहा है क्योंकि हमें अब तेरह साल बाद के बाद हरियाणा को मेडल मिला है। इससे पहले दो हज़ार सात में मेडल आया था। और जो ये हमारा है सब कुछ है कोच साहब और जो हमारे सिलेक्टर हैं श्री दिलेर दिलेर सिंह चौहान, अर्जुन अवार्डी और अमीर सिंह, हमारे जो सुबह सिंह सेक्रेटरी हैं, उन्होंने सबकी मेहनत से वजह से ये गोल्ड मेडल आया हमारा।
ब्रेकिंग न्यूज, रास बसेरा आपके लिए लेकर आए हैं खास मौका, वो भी हरियाणा सरकार की अफोर्डेबल हाउसिंग योजना के साथ, जिसके तहत आपको मिलेगी छह लाख रुपए तक की सुविधाओं के रूप में सब्सिडी, जैसे कि free parking, E D C, I D C free, club charges free और मेंटेनेंस फ्री, और कोई हिडन चार्जेस भी नहीं।
तो आज ही बिना देर किए अपने सपनों का घर बुक करें।